गुड मॉर्निंग, आप सबका इस Mathematics Professional के चैनल पे वेलकम है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं Class-6 का चैप्टर नंबर 3, जो कि है Playing with numbers। आज हमने करनी है एक्सरसाइज 3.2। पिछले लेक्चर में हमने एक्सरसाइज 3.1 करी थी, जिसमें हमने करे थे Factors एंड Multiples के मतलब किए थे ना, और साथ ही साथ हमने कुछ और डेफिनेशंस भी पढ़ी थी, Prime numbers, even numbers, odd numbers, composite numbers. आज हम उन्हीं को साथ लेकर उन्हीं से रिलेटेड कुछ और पढ़ेंगे, जिनमें सबसे पहले है Common factors, जो आपके सामने लिखा हुआ है। क्या है Common factors? पंजाबी में इसको कहते हैं सांझे गुणनखंड, सांझे गुणनखंड। अब क्या है सांझे गुणनखंड या Common factors? सबसे पहले सांझे गुणनखंड या Common का मतलब है जब हमें एक से ज़्यादा नंबर दिया होगा। अब तक हम पिछले लेक्चर में फैक्टर सिर्फ एक नंबर के निकालते रहे हैं कि मान लीजिए 6 के हमने Factors निकाले, लेकिन Common सांझा तभी निकलेगा जब हमारे पास एक से ज़्यादा नंबर होंगे। कैसे? मान लीजिए मेरे पास है 6 और 8 है, ठीक है। अब हमने इन दोनों के पहले Factors निकालने हैं, फिर इन दोनों में से कौन से Common है वो देखने हैं। तो सबसे पहले 6 के फैक्टर लिखूंगी, 1 और 6 तो है ही है, और 2 के टेबल पे भी जाता है, 3 के टेबल पे भी जाता है। उसी तरह 8 के देखूं, 1 और 8 तो है ही है, फिर 2 के टेबल पे जाता है, 4 के टेबल पे जाता है। तो अब इनमें से Common फैक्टर देखने हैं, सांझे गुणनखंड कौन से हैं। तो अगर कौन से मैं हाईलाइट करूं तो एक तो एक तो है ही है, वो तो सबका ही होता है। आगे एक 2 भी है, ठीक है, और कोई है मेरे पास नहीं, तो ये 2 नंबर है जो दोनों के Common फैक्टर हैं, तो इसको ये दोनों के Common फैक्टर हो गए, ठीक है। अब अगर मैं ध्यान से देखूं तो अल्टीमेटली सिर्फ 2 ही मेरे पास एक नंबर ही Common फैक्टर आया है, एक तो हर में ही Common होगा, ठीक है। तो अल्टीमेटली कौन सा नंबर Common फैक्टर है, 2 का, ठीक है। अब इसी से रिलेटेड, इसी को यूज़ करके हमने एक और डेफिनेशन सीखनी है, co- prime numbers। पंजाबी में इसको कहते हैं सह अभाज संख्याएं, संख्यावां।
Prime numbers हमने किए थे, उसको पंजाबी में हमने अभाज बोला था। अब को को सै मतलब जिन नंबरों का Common फैक्टर एक हो, जिन नंबरों का, मैं फिर से रिपीट कर रही हूँ, ध्यान से सुनना है, जिन नंबरों का Common फैक्टर एक हो उसे co- prime numbers कहते हैं। जैसे तीन और पाँच है। अब तीन के मैं Factors लेने लगी हूँ, एक और तीन, पाँच का भी एक और पाँच, तो Common फैक्टर सिर्फ ये एक है और कोई नहीं, तो इसका मतलब तीन और पाँच कौन से Numbers हैं, co- prime numbers. इन्हें लिखते कैसे हैं, नंबर लिख के बीच में कोमा डालो, साइड पे ब्रैकेट, इसका मतलब ये दोनों co- prime numbers हैं। ठीक है जी। हमें क्या पता चला, हमने अब तक Common फैक्टर सीखे, फिर उसी को यूज़ करके co- prime numbers की डेफिनेशन पढ़ी कि जिन नंबरों का Common फैक्टर कोई नहीं होगा एक के अलावा, उनको हम co- prime numbers कहेंगे। ठीक है, अब इन्हीं दो डेफिनेशंस को लेके हमने क्वेश्चंस करने हैं 3.2 के। तो पहला क्वेश्चन है मेरे पास, find the common factors of the following. हमने इन सब के Common factors पता करने हैं। पहला है 16 एंड 24। ठीक है जी, तो 16 के पता करते हैं, एक और 16 तो है ही है, अब दो के टेबल पे भी जाता है, चार पे भी जाता है, आठ पे भी जाता है, बस इन टेबल्स पे जाता है। 24 का देखूं, एक पे, दो पे, तीन, तीन, देखो एक चौबीस जा हो गया, दो बारह दूनी चौबीस, तो बारह भी लिख लिया, तीन आठ चौबीस वो भी लिख लिया, तो चार छः चौबीस वो भी लिख लिया, छः चौका मतलब छः रिपीट होने लग गया, तो यहीं यहीं तक इसके Factors हैं। तो अब Common फैक्टर देखने हैं, तो Common फैक्टर है मेरे पास, तो मैं अगर मार्क करूं तो एक तो एक तो है ही है, ठीक है, एक दो भी है, चार भी दोनों में है, आठ भी है और कोई नहीं, तो दो चार आठ, बस यही Common फैक्टर और कोई नहीं। ठीक है जी, तो अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला है मेरे पास 25 और 40। ठीक है, तो 25 के Factors एक, एक पाँच, पाँच, फिर 25, यही है। 40 के देखूं, एक और 40 तो आएगा ही आएगा, दो के टेबल पे भी दो बीस जा चालीस, तो दो बीस लिख लिए, फिर चार दस जा चालीस, चार दस लिख लिए, फिर पाँच आठ जा चालीस वो लिख लिया, अब और कोई बचा ही नहीं। ठीक है, तो अब इनके Common फैक्टर निकालूं मैं, तो Common फैक्टर देखने से ही पता चल रहे हैं सांझे गुणनखंड कौन कौन से। अगर मैं मार्क करूं, एक तो एक है, ठीक है, और कौन सा है, एक पाँच है और कोई है नहीं, तो एक और पाँच है, और कोई एक दूसरे में है ही नहीं नंबर, तो यही है। ठीक है जी, तो अगला क्वेश्चन कर लेते हैं। चलिए अब तीसरा क्वेश्चन आप करोगे, ठीक है, तो मैं चौथा और पांचवा कर लेती हूँ। ठीक है, आप भी तो कुछ करो, सारे मैंने थोड़ी करनी है, प्रैक्टिस तो करनी है। देखिए Math में एक फंडा है, क्या, जो हम बात बार बार कहते हैं practice makes a man perfect, वो यहाँ पे लागू होती है कि जितनी प्रैक्टिस करोगे Math के सम्स की उतने आप कामयाब होगे। ठीक है, तो हमने ये क्वेश्चन आपने करना है। अब अगला मैं करवाने लगी हूँ। अगले में ध्यान दीजिए, तीन तीन रकमें दी हैं, ऊपर हमें सिर्फ दो दो थी, अब तीन तीन, तो हमने तीनों में देखना है। तो पहला चौदह, एक दो सात चौदह, सिर्फ यही Factors है। पैंतीस के एक पर, पाँच पर, सात पर, पैंतीस पे। बयालीस का देखूं, एक पे दो, एक बयालीस जा, दो इक्कीस जा, और तीन के टेबल पे तीन चौदह जा, और चार के टेबल पे जाता है नहीं, चार पे नहीं ये जाता है ना। फिर छः सात जा, ठीक है, छः सात बयालीस, तो यही सारे हैं। ठीक है, तो अब इन तीनों के निकाल लिए। अब अगर मैं इनके Common फैक्टर देखूं तो Common फैक्टर कौन कौन से हैं, तो मार्क करूं मैं, तो ये लीजिए मार्क करूं, एक तो एक है, दो इन दोनों में दो है, इसमें दो नहीं है तो नहीं लेना, वो ही नंबर लेना है जो तीनों में होना चाहिए। तीन, ये सात, सात तीनों में है, ये देखो तीनों में है ना, तो ये एक नंबर आ गया। चौदह इन दोनों में है, बीच वाले में चौदह है ही नहीं तो नहीं है, तो सिर्फ ये ही नंबर है Common factors. ठीक है जी, अब अगला देख लेते हैं पांचवा, पंद्रह चौबीस पैंतीस। ठीक है, तो पंद्रह की बात करूं, एक तीन पाँच पंद्रह, सिर्फ यहीं पे जाते हैं। चौबीस तो हमने किया था, एक दो तीन चार छः आठ बारह चौबीस, ये तो अब याद भी हो गए। ठीक है, पैंतीस भी अभी हमने किया था, एक पाँच सात पैंतीस, यही है। तो अब इनके Common फैक्टर दिखाऊं मैं तो कौन से हैं Common फैक्टर, मार्क करूं अगर मैं इनको, तो एक तो एक ही है, है ना, और तीन अब इन दोनों में है पर इसमें नहीं है तो नहीं ले सकते। पाँच इन दोनों में है, इसमें नहीं है, तो कोई एक ही सिर्फ एक नंबर है जो तीनों में है, बाकी और कोई नंबर तीनों में नहीं है, तो इसका Common फैक्टर सिर्फ एक ही है। तो अब इनका Common फैक्टर क्योंकि एक ही है, तो अभी हमने डेफिनेशन करी थी कि जिन नंबरों का Common फैक्टर एक हो उन्हें हम कौन से नंबर बोलते हैं, co- prime numbers या फिर सह अभाज्य संख्याएं। तो ये तीनों क्या है, co- prime numbers. ठीक है जी, तो चलिए अब अगला क्वेश्चन कर लेते हैं। अब तक हमने कॉमन मल्टी Common factors ढूंढना सीख लिया। अब बारी है सेकंड क्वेश्चन की, और जिसमें हमें तीन Common multiples ढूंढने हैं। अब बारी Common multiples की है।
पहला है तीन और पाँच, हमने इनके Common multiples मतलब वो नंबर जिस पे पा-, जो पाँच के टेबल पे भी जाए और तीन के टेबल पे भी जाए, ठीक है। तो पहला नंबर जो तीन के और पाँच के टेबल पे जाए पंद्रह, ये तो मुँह जबानी करना पड़ेगा, पंद्रह दोनों पे जाता है, और तीस, ठीक है, क्योंकि तीस तीन के टेबल पे भी जाता है पाँच छः के, और पैंतालीस, पैंतालीस तीन के टेबल पे भी जाता है पाँच पे भी, तो ये तीन हो गए, तो ये हो गया काम, ठीक है। तो, अ, Common multiples हमारे यहाँ पे लिखूंगी मैं, common multiples are, common multiples are पंद्रह, तीस, पैंतालीस, ठीक है। तो चलिए अब अगला क्वेश्चन कर लेते हैं। सेकंड है छः आठ। अब आप कहोगे कि ये तो बहुत ही मुश्किल है, ऐसे कैसे पता चलेगा, तो आप टेबल लिखते जाओ। Multiples को ढूंढने का सबसे आसान तरीका है टेबल्स लिखना। जैसे छः का टेबल लिखती हूँ, छः बारह चौबीस, अ, नहीं छः बारह अट्ठारह आएगा, है ना, छः तीन अठारह चौबीस, फिर छः पाँच तीस, फिर छत्तीस, फिर बयालीस, फिर अड़तालीस, फिर अड़तालीस के बाद अड़तालीस के बाद छः आठ अड़तालीस, छः नौ चौरंजा, छः साठ, ये आ गया। अब आठ के टेबल में इनमें से कौन सा नंबर जाता है मेरे पास, देखो तो चौबीस जाता है, तो इसका मतलब एक कॉमन मल्टीपल मेरे पास कौन सा हो गया, चौबीस, ठीक है। Common मल्टीपल क्या हो गया, चौबीस। अब इसके बाद और कौन सा जाता है, अड़तालीस, छः आठ अड़तालीस, अट्ठू छः अड़तालीस, तो अड़तालीस जाता है। अब और यहाँ पे नहीं जाता, पर आगे चले, अब आठ का टेबल देख लो, अड़तालीस के बाद आठ छः के अड़तालीस, अट्ठू सात चौरंजा, वो अट्ठू सात छपंजा वो नहीं जाता, अट्ठू ना आया बहत्तर, तो बहत्तर जाता है छः के टेबल पे, बिल्कुल जाता है, तो इसका मतलब तीसरा कॉमन मल्टीपल कौन सा हो गया मेरे पास, बहत्तर। तो इसी तरह आप टेबल्स देख लो, टेबल्स पे ही हम पता कर सकते हैं, ठीक है। अब बारी है लास्ट क्वेश्चन, अब दो तीन चार तीनों के देखने हैं तो वो और बारी है दो तीन चार के पहले तीन Multiples को ढूंढने की। तो सबसे पहले अगर हम चार का टेबल लिखें ना, तो क्या एक टिप है मेरे पास कि आप जो बड़ा नंबर है उसका टेबल लिखिए, फिर उसमें से हमें सबके पता चल जाएंगे। चार एकम चार, चार दूनी आठ, चार तीये बारह, चार चौकी सोलह, चार पाँच बीस, चार छः चार छः चौबीस, चार साता अट्ठाईस, फिर चार नाया चार आठ बत्तीस, फिर छत्तीस, ठीक है, फिर चालीस। एक बार मैंने सिर्फ चार का टेबल लिखा। अब इसमें से तीन के टेबल पे कौन सा जाता है, बारह, तो इसका मतलब पहले जो इनका कॉमन मल्टीपल हो गया बारह।
उसके बाद चौबीस दोनों पे जाता है, दो पे भी जाता है, तीन पे भी जाता है, तो आ गया चौबीस। उसके बाद छत्तीस जाता है तीनों पर, तो ये बारह, चौबीस, छत्तीस। तो हमेशा क्या करो, जब भी कॉमन मल्टीपल ढूंढने हैं तो जो नंबर बड़ा है उसका टेबल लिख लो, उसमें से देखो कि पहले तीन के या दो के जो भी नंबर दूसरा दिया उसमें से कौन-कौन से जाते हैं, तो आपको ईजिली पता चल जाएंगे, ठीक है। तो ये थे हमारे पास दो, तीन, चार के Common multiples. अब दो और तीन का टेबल लिखने की ज़रूरत ही नहीं, हमें तो तीन चाहिए थे, पता चल गए। हम्म, तो आज हमने क्या किया, आज हमने काम किया, सबसे पहले हमने Common factors पता किए क्या होते हैं, सांझे गुणनखंड। फिर हमने co-prime numbers देखे कि क्या होते हैं जिनका कॉमन फैक्टर एक के अलावा कोई ना हो। फिर हमने उससे रिलेटेड क्वेश्चंस की एक्सरसाइज 3.2 का पहला और दूसरा क्वेश्चन, ठीक है। अब जो क्वेश्चन मैंने छोड़े हैं वो आपने खुद करने हैं, अगर आपको कोई प्रॉब्लम हुई तो आप मुझे कमेंट्स में बता सकती हैं, ठीक है। कल हम इससे आगे बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक करेंगे, डिविजिबिलिटी टेस्ट, ठीक है जी। अब जाने से पहले इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना और हाँ, इस वीडियो को लाइक एंड शेयर करना मत भूलना। Thank you, have a nice day.